Hello students, so अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ movement के बारे में, ठीक है, so movement क्या है, बहुत सारे living organisms का, almost all living organisms का, जाहे एक बहुती जादा significant feature है movement, अब बहुत सारे plants और बहुत सारे animals में movement देखा जा सकता है, अलग-अलग तरीके से, जैसे कि plants में होता है sunlight के through, ठीक है, wind के through, किसी-किस इसारे जो animals हैं, उनमें भी different different तरीके से आपको movement show होता है, जैसे कि अगर आप बात करें, protoplasm की जैसे amoeba है, unicellular organism amoeba, उसमें क्या होता है, जो protoplasm का movement होता है within the cell, वो भी एक movement का ही type है, ठीक है, कुछ organisms ऐसे होते हैं, जो cilia, flagella और बाकी structures के through move करते हैं, वो भी एक type का movement है, और human wings के अगर हम बात करें, तो वो भी बहुत सारे movement को show कर सकते हैं, जैसे कि limbs के through हो सकता है, eyelids को move करना, tongue को move करना, ठीक है, अपनी neck को move करना, इस सारी चीजिएओं को हम क्या बोलते हैं, एक particular term दिया गया है, जिसको आप बोलते हैं movement, मिलते हैं एक और नहीं वीडियो movement अब तक के लिए पढ़ते रहे हैं, all the very best.